Hello students, welcome to my YouTube channel Shz classes. तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे जो M.Sc. है केमिस्ट्री, उसकी जो यूनिट है हेट्रोसाइकल्स, जिसमें क्या क्या इंक्लूड होता है, nomenclature of hetrocycles and aromatic hetrocycles. तो इसके जो ये टॉपिक है वो यहाँ पे कंप्लीट इस वीडियो में आपको मिलेंगे। तो जो सबसे फर्स्ट टॉपिक है वो क्या है, replacement and systematic nomenclature for monocyclic fused and bridge hetrocycles. कि सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, नोमेनक्लेचर कैसे कैसे होता है। देन है aromatic hetrocycles, उसमें क्या क्या पढ़ेंगे हम, general chemical behaviour of aromatic hetrocycles, then उसकी क्लासिफिकेशन, देन उसकी एरोमेटिसिटी के लिए जो क्राइटेरिया होता है वो क्या क्या होता है। उसके बाद empirical resonance energy, then delocalisation and de Waal resonance energy, उसके बाद डायमैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी एक्सल्टेशंस, उसके बाद hetero aromatic reactivity and then tautomerism in aromatic hetrocycles. तो वन बाय वन आप इन टॉपिक्स को आप देख सकते हो हैंड रिटन नोट्स के साथ। तो ये है अपना क्या, nomenclature of hetrocycle compounds. सबसे पहले इसमें क्या है, अपना कॉमन नोमेनक्लेचर है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। This is our first page. ये है अपना सेकंड पेज, कंप्लीट यूनिट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये है अपने सैचुरेटेड हेट्रोसाइकल्स क्या होते हैं। देन है रिप्लेसमेंट नोमेनक्लेचर, देन है हैंच विडमैन सिस्टम, उसके बाद है प्रेफिक्सेस कौन से कौन से यूज होते हैं एंड स्टेम्स कौन से कौन से यूज होते हैं इसमें नेमिंग के टाइम पे। उसके बाद है रूल्स क्या क्या है इसकी नेमिंग के। यहाँ पे इसकी नेमिंग के कुछ एग्जाम्पल्स हैं, देख सकते हैं आप। ये कुछ इसके एग्जाम्पल्स हैं जिनकी साथ में नेमिंग दी हुई है। ये भी नंबरिंग कैसे देंगे हम, जब वन हेट्रो एटम है हो और जब टू और मोर आइडेंटिकल हेट्रो एटम हो। ये भी कब, जब अपने जो हेट्रो एटम होंगे वो दोनों अलग होंगे। ये क्या, जब अपने जो भी एटम हमने लिया है, जो भी मॉलिक्यूल हम लेंगे उसमें सैचुरेटेड एटम प्रेजेंट हो, उस टाइम पे क्या होगा। देन है फ्यूजन नोमेनक्लेचर सिस्टम के अकॉर्डिंग जो नेमिंग होगी वो हम कैसे देंगे। उसके बाद है फ्यूजन नोमेनक्लेचर में हम बेस कंपोनेंट को कैसे सिलेक्ट करेंगे। ये भी उसके जो नेमिंग के रूल है फ्यूजन सिस्टम में वही है।
ये है फ्यूज्ड हेट्रोलाइटिक सिस्टम के लिए जो नंबरिंग हम कैसे देंगे। उसके बाद है रिप्लेसमेंट नोमेनक्लेचर सिस्टम। ये फ्यूज्ड हेट्रोसाइकल्स के लिए क्या है, रिप्लेसमेंट नोमेनक्लेचर। देन है अपने aromatic hetrocycles, ये जो सिक्स मेंबर्ड के aromatic hetrocycles हैं। देन अपने ये हैं फाइव मेंबर्ड के, और साथ में क्या दी गई है, केमिकल बिहेवियर दिया गया है इनका aromatic hetrocycles का। देन क्या है, फाइव मेंबर्ड aromatic hetrocycles की प्रॉपर्टी क्या क्या होती है। देन है मिक्स्ड aromatic hetrocycles. उसके बाद क्या है अपना criteria of aromaticity in hetrocycles, जिसमें क्या क्या है, बॉन्ड लेंथ है, रिंग करंट है, केमिकल शिफ्ट है, किसमें, one H N M R spectra में। ये है अपने क्या फाइव मेंबर्ड aromatic hetrocycles के लिए जो इसका क्राइटेरिया है। देन है अपना क्या बॉन्ड अल्ट्रेशन क्या होता है। यहाँ से आप इसके एग्जांपल्स देख सकते हो। ये है अपना क्या मैग्नेटिक क्राइटेरिया क्या होता है। देन है सील्डिंग, जो डीसील्डिंग है वो क्या होगी, और जो अपना रिंग करंट है वो क्या होता है। आप इसको पढ़ के देख सकते हो, बिल्कुल इजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन है, आप चाहें तो यहाँ से देख सकते हो। देन ये अपना समझाया हुआ है क्या मैग्नेटिक फील्ड कैसे कैसे होता है इसमें। अपने इनके लिए क्या दिया गया है, एन एम आर स्पेक्ट्रा दिया गया है। उसके बाद है अपनी जो इंपीरिकल रेजोनेंस एनर्जी है वो क्या होती है, और वर्टिकल रेजोनेंस एनर्जी है वो क्या होती है। देन है डिस्टॉर्शन एनर्जी क्या होती है और हीट ऑफ कंबशन क्या होगी। उसके बाद है हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या होती है। देन है इसके लिए जो ऑब्जेक्शंस है वो क्या क्या है। उसके बाद अपनी जो डिलोकलाइजेशन एनर्जी होती है वो क्या होती है, यहाँ से आप देख सकते हो।
उसके बाद है अपनी जो डिवार रेजोनेंस एनर्जी क्या होती है। देन है डायामैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी एक्सल्टेशन क्या होता है। ये है अपनी डायामैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी एक्सल्टेशन और ये है टोटोमेरिज्म, जो हेटेरो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं उनमें टोटोमेरिज्म कैसे होगा, तो ये यहाँ से आप देख सकते हो। तो यहाँ पे जो ये, ये पेज है अपनी यूनिट का लास्ट पेज है, तो यहाँ पे जो अपनी यूनिट है वो कंप्लीट हो जाती है, मतलब जो कम्प्लीटली M.Sc. के सिलेबस के हिसाब से है वो यहाँ पे कंप्लीट नोट्स आपको मिल जाएंगे। होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। Thanks for watching my video.